तो एक और जहाँ Corona के संक्रमण को रोकने के लिए सरकार के स्तर पर कई प्रयास किए जा रहे हैं, वहीं दुनिया भर में इसकी दवाओं को लेकर भी रिसर्च चल रही है। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि मलेरिया से लड़ने वाली दवा कारगर साबित हो रही है। वहीं दूसरी ओर चीन में भी एक अलग तरीके का दावा किया जा रहा है। इस पूरे विषय को समझने के लिए सीनियर डॉक्टर रवि मलिक से मुलाकात की मेरे सहयोगी ललित नारायण कांडपाल ने।
Corona Virus के संक्रमण को रोकने को लेकर एक ओर जहाँ प्रधानमंत्री Narendra modi ने कल JantaCurfew के लिए अपील की है, वहीं दूसरी ओर इसकी दवाओं को लेकर भी काम चल रहा है दुनिया भर में। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मलेरिया की जो दवा है वो उनके वहाँ के मरीज़ पर काफ़ी सकारात्मक भूमिका निभा रही है, जबकि चीन का जो दावा है वो एक दूसरी स्थिति बता रहा है कि जो जापानीज़ फ्लू है उसके अंतर्गत जो दवा दी जाती है वो उनके वहाँ इफेक्टिव है। क्या दवाओं का जो ये अलग-अलग दवाओं का अलग-अलग जगहों के मरीजों पर असर दिख रहा है, इसको किस तरह से देखना चाहिए, इस बारे में बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं senior paediatrician doctor Ravi Malik. उनसे बात करते हैं। सर, कैसे देखें इसे, थोड़ा सा समझाइए हमारे दर्शकों के लिए।
देखिए, ऐसा है कि डोनाल्ड ट्रंप जी ने ये स्टेटमेंट दी थी कि क्लोरोक्विन नाम की एक दवाई है, हाइड्रोक्लोरो हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन नाम की एक दवाई है जो कि हम नॉर्मल नॉर्मली जो है हम मलेरिया में इस्तेमाल करते हैं। ये एक इम्यूनोमॉड्यूलेटर भी है, तो हम बहुत सारी गठिया और कई रोगों के अंदर भी हम इसको इस्तेमाल करते हैं, ऑटोइम्यून डिजीज़ में इस्तेमाल करते हैं और एमीबिक एब्सेस वगैरह में भी हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये क्लोरोक्विन नाम की एक दवाई है जिसको कि हम लोग पुराने ज़माने में क्यूनिन कहते थे और ये उसी का डेरिवेटिव है क्लोरोक्विन जो है, और मलेरिया के लिए बहुत इफेक्टिव दवाई है। आपको याद होगा पुराने ज़माने में जो आज से 200 साल पहले जिसको मलेरिया होता था मौत हो जाती थी, लेकिन ये क्लोरोक्विन ही है जिसने कि उसके अंदर सारा काम किया है। डोनाल्ड ट्रंप जी ने ये स्टेटमेंट दी है कि क्लोरोक्विन जो है वो इस दवाई, इस वायरस के अंदर इफेक्टिव है, लेकिन और एफडीए अप्रूव्ड भी है, और एफडीए नॉर्मली बहुत टाइम लेता है अप्रूव करने में, लेकिन हमने इसको जल्दी अप्रूव कर दिया। लेकिन उसके तुरंत बाद, जैसा कि मैंने मीडिया रिपोर्ट्स देखी हैं, डॉक्टर स्टीफन जो कि एफडीए के कमिश्नर हैं, उन्होंने कहा है कि हमने इस ड्रग को अभी तक अप्रूव किया नहीं है, क्योंकि देखिए जो भी ड्रग अप्रूव होती है तो अप्रूव होने से पहले बहुत सारे क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं। पहले तो ये देखा जाता है इसकी डोज कितनी होगी, डोज होगी तो क्या वो सेफ है कि नहीं है, फिर उसके बाद ये देखा जाता है ये इफेक्टिव कितनी है, कंट्रोल्ड डबल ब्लाइंड बहुत सारी ट्रायल्स होती हैं, तब कहीं जाके एफडीए अप्रूव करते हैं और तब कहीं जाके हम कहते हैं कि आप Corona Virus में इसको यूज़ करो। तो ये एक पूरी प्रक्रिया से एक दवाई को निकलना पड़ता है, इससे पहले कि हम कहें कि हाँ ये दवाई कैंसर में कारगर है या ये दवाई वायरस वायरल इन्फेक्शन में कारगर है या ये Corona में कारगर है। तो जब तक ये दवाई जो है उस अग्नि परीक्षा से निकल के सिद्ध नहीं कर देती कि हाँ ये वाकई ही इसमें कारगर है और इसके साइड इफेक्ट नहीं है और ये डोज चाहिए, तभी हम उसको दे सकते हैं। तो एफडीए ने अप्रूव नहीं किया अभी इसे, जैसा कि मुझे मीडिया सोर्सेज से पता चला है। डोनाल्ड ट्रंप जी ने क्या ज़रूर दिया था लेकिन अभी अप्रूव नहीं किया।
लेकिन हाँ, इसकी संभावना काफ़ी है कि हो सकता है आने वाले टाइम में एफडीए अप्रूव कर दे और ये क्लोरोक्विन काफ़ी इफेक्टिव रहे इस वायरस के खिलाफ। और भी बहुत सारी दवाइयों के ऊपर शोध चल रहा है, हमारे हिंदुस्तान में भी डॉक्टर शोध कर रहे हैं ये देखने के लिए कि कौन सी दवाई जो है इसके ऊपर कारगर होगी। और मुझे लगता है आने वाले जल्द ही समय के अंदर कुछ ना कुछ डेफिनेटली ब्रेक थ्रू होना चाहिए।
सर, मैं एक बात आपसे ये भी जानना चाह रहा हूँ कि हमने देखा कि जिस तरह से राजस्थान के सवाई माधो सिंह अस्पताल में एचआईवी और दूसरी दवाओं को मिलाकर जो दवाई दी गई, जो चार मरीजों पर काफ़ी इफ़ेक्टिव भी रही, तो क्या ये मरीजों को दिए जाने का जो ये फैसला है ये किस आधार पर होता है? और दूसरा, क्या भारत के मरीजों को अलग असर करेगी, चीन के अलग और अमेरिका के अलग असर करेगी?
देखिए ललित जी, मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये इस तरह से बड़ा मुश्किल होता है जब तक हम एक दवाई को क्लिनिकल ट्रायल्स ना दे दें। जैसे मैं आपको बताऊं, सपोजिंगली इनको Corona Virus की इन्फेक्शन है, मैंने इनको दवाई दे दी, अब ये ठीक हो गए। हो सकता है इन्होंने कुदरती हिसाब से ही ठीक होना था, हो सकता है वो समय आ गया जब इन्होंने ठीक होना था, उस वक्त मैंने दवाई दे दी। तो दो चार पाँच मरीजों को दे के हम लोग नहीं कह सकते। इसके लिए क्लिनिकल ट्रायल्स चलते हैं बाकायदा, जिसमें कि हम नॉर्मल लोगों को भी दे के देखते हैं, बीमारी वालों को भी देख के देखते हैं, फिर बीमारी वालों की स्टेजेस देखते हैं, और और जो बीमारी वाले हैं जिनको नहीं देते उनको देखते हैं वो किस तरह से चले और दवाई देने के बाद वो किस तरह से चले। फिर हम दोनों को कंपेयर करते हैं। जैसे हमने एक ग्रुप बनाया 25 लोगों का जिनको बीमारी है, हम उनको दवाई नहीं देते। दूसरा 25 लोगों का ग्रुप बनाया या बल्कि ज़्यादा लोगों का ग्रुप बनाया, मे बी 500 लोगों का ग्रुप बनाया और हमने देखा इसमें दवाई दी। फिर हम कंपेयर करते हैं कि जिन लोगों को दवाई दी उनका मीन ड्यूरेशन ऑफ फीवर कितना रहा, उनकी डिफर्वेसेंस कब हुई वायरस की, उनमें कॉम्प्लिकेशंस कितनी हुई, उनमें मोर्टेलिटी यानी मृत्यु कितनी हुई। तब कहीं जाके निष्कर्ष निकलता है कि हाँ ये दवाई जो है इसमें इफेक्टिव है या नहीं है। देखिए, दो चार मरीजों को दे के अगर हम कहें तो मेरे ख्याल से वो अनसाइंटिफिक होगा, और क्योंकि इसमें लोगों की जान की आ, आ, बात है, ये एक बड़ा हेल्थ से जुड़ा हुआ इशू है। मैं सोचता हूँ कि इसके अंदर तेज़ी से क्लिनिकल ट्रायल होने चाहिए और डिक्लेयर होना चाहिए कि ये दवाई वाकई इफेक्टिव है कि नहीं है। आधे अधूरे क्लिनिकल ट्रायल के ऊपर हम दवाई को दे दें तो वो थोड़ा सा मेरे ख्याल से साइंटिफिक नहीं रहेगा। लेकिन हाँ, अगर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है और उस दवाई के साइड इफेक्ट नहीं है तो हम क्लिनिकल ट्रायल के साथ में, अल्टीमेटली क्लिनिकल ट्रायल भी तो हमने करना ही है, तो क्लिनिकल ट्रायल के रूप में हम इस दवाई को इस्तेमाल करके अपना डाटा देख सकते हैं। We can analyse our data कि ये वाकई दवाई इफेक्टिव है कि नहीं है।
अच्छा, दवा से परे कल प्रधानमंत्री जी ने जनता कर्फ्यू का ऐलान किया है। अगर थोड़ा सा टेक्निकली आप हमारे दर्शकों को समझा पाएँ कि जो ये 36 घंटे का जनता कर्फ्यू होने जा रहा है, ये कैसे Corona संक्रमण को रोकने में इफेक्टिव होगा?
देखिए ललित जी, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा है कि ये प्रधानमंत्री जी ने ये जनता कर्फ्यू का क्यों सोचा है, है ना। मैं आपको बता दूं, प्रधानमंत्री हो गए, हमारे देश के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन हो गए, ये सब लोग लगे हुए हैं दिन रात, और इन्होंने जनता कर्फ्यू का इसलिए इस्तेमाल किया है, उसकी वजह है। उसकी वजह ये है कि एक तो जनता को डिसिप्लिन रहने की आदत हो जाए, क्योंकि हो सकता है आगे हमारे को जनता कर्फ्यू और भी लगाने पड़े, हो सकता है पेंडेमिक फैल जाए, तो सडनली हम लोगों को नहीं कह सकते कि भैया आप घर में रुको, हो सकता है वो रुक पाए, तो एक तरह से ट्रेनिंग हो जाएगी, है ना। पहली चीज़ तो ये हो गई। दूसरी चीज़, अगर सुबह सात से लेकर रात के नौ बजे तक आप बाहर नहीं जाएंगे तो बारह घंटे ये हो गए, रात को तो आपने बाहर वैसे ही नहीं जाना, तो पूरा चौबीस घंटे का पीरियड हो जाएगा जब हर व्यक्ति घर के अंदर ही है। तो इन चौबीस घंटे में क्या होगा कि बाहर जिस जिस सरफेस के ऊपर वायरस है, क्योंकि यह वायरस वैसे सर्वाइव करने को तो तीन चार पाँच दिन भी कर जाता है, लेकिन आमतौर पे चौबीस घंटे के अंदर नॉर्मल सरफेसेस के ऊपर यह वायरस इनएक्टिव भी हो जाता है। तो एक तरह से ये समझ लो कि एक सोशल स्टरलाइजेशन सी भी थोड़ी हो जाएगी, वायर चेन भी टूट जाएगी थोड़ी सी, लोगों की एजुकेशन भी हो जाएगी, और सबसे बड़ी चीज़ है लोगों में एंथुजियाज्म आ जाएगा, एक फाइटिंग स्पिरिट आ जाएगी, और एक ह्यूमन चेन की एक भक्ति भावना आ जाएगी कि हम अकेले इससे नहीं लड़ रहे हैं, हर व्यक्ति इससे लड़ रहा है।
चेन भी टूट जाएगी एक तरह
तो ये एक बहुत ही एक अच्छी सोची समझी सोच है जिसमें कि लोग आपस में जुड़ेंगे। सबसे बड़ी चीज़ है हम जैसे प्रोफेशनल्स को जो कि रोज़ मरीज़ों को देखते हैं, खतरा भी लेते हैं, हमारी नर्सें, हमारा पैरामेडिकल स्टाफ है, मेरे और दोस्त जो भाई लोग हैं, उनके लिए आप लोग थोड़ा सा प्रेस भी कर देंगे पाँच बजे के करीब में। तो ये एक एंथुजियाज़म आ जाएगा मेडिकल कम्युनिटी में भी, सोशल एंथुजियाज़म भी आएगा, फाइटिंग स्पिरिट भी आएगी और एक प्रैक्टिस भी हो जाएगी। तो मैं सोचता हूँ ये एक बहुत अच्छी सोची समझी उनकी एक साइंटिफिक सोच है जिसमें कि ना केवल साइंस का रोल है, सोशल रोल भी है, इसमें सोशल साइंस भी है, मेडिकल साइंस भी है और एक तरह से बिहेवियरल साइंस भी है और साइकोलॉजिकल साइंस भी है। तो ये बड़े सोची समझी उनकी एक आ, हमारे प्रधानमंत्री और स्वास्थ्य मंत्री की सोची समझी स्ट्रेटजी है।
स्ट्रेटजी। बिल्कुल, हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो डॉक्टर रवि मलिक बता रहे हैं कि दवा के एंड से देखा जाए तो अभी फ़िलहाल ये थोड़ा कहना जल्दी होगा कि इसकी कोई दवा तलाश ली गई है, लेकिन फिर भी अगर ये क्लिनिकल ट्रायल के तौर पर देखा जाए तो अच्छा है। लेकिन दूसरी तरफ जो जनता कर्फ्यू कल होने जा रहा है उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आप अपनी बड़ी भूमिका निभाएं जिससे इसको सफल बनाया जा सके। कैमरा पर्सन राजेश के साथ ललित नारायण कांडपाल, टोटल न्यूज़, दिल्ली।